हेलो नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम IMF यानी International Monetary Fund के बारे में बात करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। देखो IMF, इसकी फुल फॉर्म है International Monetary Fund और हिंदी में इसे कहा जाता है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। इसकी स्थापना के बारे में भी जान लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष एक ऐसा अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक संगठन है और इसकी स्थापना द्वितीय विश्व युद्ध के बाद संसार के विभिन्न देशों ने मिलकर इसकी स्थापना की, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद में। अब देखो, संयुक्त राष्ट्र की यह एक प्रमुख वित्तीय एजेंसी है और एक अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थान है जो वित्त प्रोवाइड करता है ना, तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थान है IMF. और इसके मुख्यालय की अगर हम बात करें तो इसका मुख्यालय है वॉशिंगटन डीसी यानी यूएसए में इसका मुख्यालय है और वर्तमान में इसमें 190 देश शामिल हैं, यानी IMF के सदस्य देश 190 हैं। अब सवाल ये आता है कि इसके क्या-क्या उद्देश्य हैं, IMF के क्या-क्या उद्देश्य हैं। देखो, उद्देश्यों को जानना बहुत ही ज़रूरी है। वैश्विक मौद्रिक सहयोग को बढ़ावा देने के लिए, उसके बाद वित्तीय स्थिरता को सुरक्षित रखने के लिए वैश्विक स्तर पर, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को सुविधाजनक बनाने के लिए और उच्च रोजगार और सतत आर्थिक विकास को बढ़ावा देने के लिए IMF के ये प्रमुख उद्देश्य हैं और इस आधार पर ये वित्त प्रोवाइड करता है। अब देखो, इसके वर्तमान एमडी के बारे में भी जान लेते हैं। IMF के वर्तमान प्रबंधन निदेशक यानी कि मैनेजिंग डायरेक्टर बल्गेरियाई अर्थशास्त्री है क्रिस्टलिना जॉर्जिवा। ये इसकी अभी वर्तमान में प्रबंधन निदेशक यानी कि एमडी है। अब सवाल ये आता है कि IMF भी वित्त देता है, world Bank भी वित्त देता है, तो इन दोनों में अंतर है क्या? देखो, इसको ध्यान से समझो। विश्व बैंक केवल विकासशील देशों को ऋण देता है, जबकि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के संसाधनों का इस्तेमाल निर्धन राष्ट्रों के साथ साथ धनी देश भी कर सकते हैं। और इसका मुख्य उद्देश्य सदस्य राष्ट्रों को पुनर्निर्माण और विकास के कार्यों में आर्थिक सहायता देना है, यानी कि IMF आर्थिक सहायता देता है पुनर्निर्माण और विकास के कार्यों के लिए। फॉर एग्जाम्पल, पाकिस्तान जैसे सस्ते देश इससे लोन ले लेते रहता है, यानी कि राहत पैकेज जिसे हम कहते हैं। अब देखो, IMF एक रिपोर्ट जारी करता है, वो आपको ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। तो IMF world economic outlook report, ये रिपोर्ट जारी करता है और ये रिपोर्ट IMF के द्वारा जारी की जाती है। अब हम SDR के बारे में जान लेते हैं, ये ध्यान में रखना बहुत ही ज़रूरी है। SDR यानी कि Special Drawing Rights, और यह IMF की मुद्रा है, इसे पेपर गोल्ड भी कहते हैं। तो ये आपको ध्यान में रखना है, ये फैक्ट ध्यान में रखना है। और IMF की मुद्रा इसे SDR कहा जाता है। सवाल ये आता है कि SDR की शुरुआत कब की गई। देखो, SDR यानी कि Special Drawing Rights, विश्व में अंतर्राष्ट्रीय तरलता की स्थिति को सुधार हेतु इसकी शुरुआत 1971 में की थी IMF के द्वारा। 1971 में SDR की शुरुआत की गई। देखो, IMF के बारे में पूरी जानकारी हमने इस वीडियो में जान ली। लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना और अगर कोई डाउट है तो कमेंट करके ज़रूर बताना। इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।